Hi Vivek Shukla here Vivek Shukla from Thane study circle सुबह के चार बजे वीडियो बना रहा हूँ सेकंड वीडियो है ये। Chapter टू इंटेलिजेंस की बात करेंगे psychology twelfth HSC board मैं भाई प्रैक्टिकल वाले वीडियो बनाता हूँ, आपका टाइम बचाने वाला और एग्ज़ाम में मार्क्स दिलाने वाला। हाँ ये वाला वीडियो बनाता हूँ। तो इंटेलिजेंस में एक साइंटिस्ट है जो दो बार आते हैं, जिनका नाम तो मेरा काम है आपको आज वो करवाना साइंटिस्ट के नाम, ठीक है ना? बहुत इजी है, कुछ नहीं, बस ये वीडियो देख लो, पाँच मिनट के आसपास लगेगा बस, ठीक है ना? थर्टी सेकेंड्स हो चुके हैं, फोर्टी फाइव में शुरू कर दूंगा, ठीक है। तो ओके, एक एक साइंटिस्ट है जो दो बार who comes two times in the book. एक और है लास्ट चैप्टर में सेलिगमैन। सेलिगमैन साहब भी दो चीज़ के फादर है, father of positive psychology and father of optimism. अरे मैं तो बोलते जा रहा हूँ। Okay, Lewis Terman, Lewis Terman, D E R M A, Terman, ठीक है। तो ये साहब है, ये ये इन्होंने ना दो लोगों के <clears throat> चीज़ों को ठीक करा हुआ है। तो ये किसका ठीक करा हुआ है, चीज़ें क्या क्या ठीक करी हुई हैं, ये बार बार क्यों आ रहे हैं, ये अब अपना कुछ नहीं करा हुआ है, कुछ दूसरों वालों को इम्प्रोवाइज करा हुआ है, ठीक है ना। ये वो साइंटिस्ट है। तो अब ये हुआ क्या, वो बिनेट साहब थे जिसको वो स्कूल ने बुलाया था ना, वो कि मेरे प्रिंसिपल साहब ने बुलाया था कि मेरे बच्चों के मार्क्स अच्छे नहीं आ रहे, देखो ना दिमाग का एक टेस्ट करवा दो, कोई एक टेस्ट बनाओ जिससे मुझे मालूम पड़े कि हाँ बच्चे क्या दिक्कत क्या है, क्या कौन अच्छा है कौन ख़राब है। जब Paris Paris sorry Paris Italy France नहीं पेरिस, तो वो वहाँ पे हुआ था फ्रांस में, इटली क्यों बोल रहा हूँ सॉरी, तो पेरिस में हुआ था ये। और बिनेट साहब 1905 की बात कर रहे हैं, बर्मा पार्टीशन बंगाल पार्टीशन हुआ था तब, you know, तो 1905 में वहाँ पर यूरोप में हो रहा था ये कि बिनेट साहब ने बनाया एक टेस्ट, दिमाग का test, intelligence test, father of intelligence test बन गए वो। वाह, you make a test, you make the father of intelligence test, great, because एक प्रिंसिपल साहब ने बुलाया हुआ है। वाह, पैसे मिले वो अलग, नाम हो गया आज तक, सौ साल बाद हम वो पढ़ रहे हैं। एंड uh, फिर बिनेट साहब का वो जो टेस्ट बनाया था उसको टर्मन साहब ने नाइनटीन ट्वेल्व नाइनटीन फिफ्टीन के आसपास उसको इम्प्रोवाइज करा हुआ है ना। नाइनटीन ट्वेल्व में स्टर्न साहब भी आए थे, उन्होंने मेंटल एज का नाम वो दिया था कॉन्सेप्ट ना, मेंटल एज, पता है ना वो मेंटल, ये I Q I Q का टेस्ट दिया था, mental age upon upon chronological age, है ना। तो स्टर्न साहब नाइनटीन ट्वेल्व में आए थे और ये बिनेट साहब साहब ने नाइनटीन फाइव में फाइव में किया, नाइनटीन एट और नाइनटीन इलेवन तीन तीन साल बाद उसको रिवाइज करा। नाइनटीन ट्वेल्व में स्टर्न साहब ने वो बना दिया, I Q बना दिया जोश में आके, और फिर उसी जोश में नाइनटीन फोर्टीन में टर्मन साहब ने दोनों को चेंज किया। बिनेट का जो है ना वो अब ये टर्मन साहब बहुत ही <clears throat> like good boy good boy थे, मतलब वो ही लव्ड his college.
तो वो स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़े थे तो उन्होंने अपने टेस्ट का नाम दिया था स्टैनफोर्ड बिनेट टेस्ट, उसको इम्प्रोवाइज कर दिया, है ना। ये बात नाइनटीन फोर्टीन, नाइनटीन फिफ्टीन की है। एंड uh, ये जो आईक्यू का टेस्ट है उसको स्टर्न ने कहा था कि रेशियो है ना of mental age and chronological age, तो इन्होंने उसको मल्टीप्लाई करके हंड्रेड कर दिया। बिकॉज आईक्यू अगर आप रेशियो बनाते हो तो it becomes in points, because आपकी एज है सिक्सटीन और आपका ब्रेन है एटीन, तो आपका you know the ratio comes one point two something something, तो वो ठीक नहीं है। तो उन्होंने कहा हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो तो वो वन ट्वेंटी हो जाएगा, तो गुड, अच्छा लगेगा, है ना। तो वो एक चीज़ उन्होंने करा हुआ है, याद रहेगा आपको। इसके पहले क्या हुआ था, वो गैल्टन साहब, गैल्टन टन भर नहीं दो टन उन्होंने लोगों का <laughs> एनालिसिस किया है और बहुत ही अजीब लगता है मुझे वो। एटीन सेवन, एटीन एटीज़ की बात है, एटीन एटीज़ में आप समझिए कि ये गए हैं किसी चर्च में और वहाँ पे जाके उन्होंने बाहर लोगों को कहा हुआ है एक्सक्यूज मी, मुझे आपका ब्रेन का हेड का साइज मापना है, आप रिएक्शन कैसे देते हो, कितना फास्ट आँखें चलती हैं, कितने फास्ट कान चल रहे हैं, तो वो देखना है मुझे, और मुझे चेक करना है कि इंसान का ब्रेन के साइज से ब्रेन का क्या संबंध है। हालाँकि बाद में पता चला कि कुछ कोई संबंध नहीं है, बिकॉज अब वो टाइम ज़माने में लोगों के पास व्हाट्सअप था नहीं, तो उन्होंने सबने हेड साइज दी, दो हज़ार लोगों का उन्होंने टेस्टिंग करी हुई है, वाह। उन्हीं के विद्यार्थी थे कैटल, कैटल है तो हॉर्न भी रहेगा ना, तो कैटल हॉर्न ने बनाया था वो थ्योरी फ्लूइड इंटेलिजेंस और क्रिस्टलाइजेंस, याद है ना। फ्लूइड मतलब पक्की वाली बात और क्रिस्टल मतलब जो नई नई इन्फॉर्मेशन आपको मिलती जा रही है वो, है ना। तो वह खैर कैटल साहब ने एक और चीज़ करा, उन्होंने कहा ये जो सर कर रहे हैं, मेरे जो टीचर हैं गैल्टन साहब, ये आ, उनका जो मेजरमेंट वाला है वो रॉन्ग है, बट उनका उन्होंने मेंटल टेस्ट का नाम दिया था कैटल ने, याद रखना। गैल्टन ने टेस्टिंग करा और कैटल ने मेंटल एज का एक कॉन्सेप्ट दिया है, मेंटल टेस्ट का कॉन्सेप्ट दिया है, राइट। और उन, उन्होंने ये भी कहा था कि जो मेरे मेरे सर है, मेरे गुरु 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 हैं गैल्टन साहब, उनका जो ये सोचना है ये सही है कि हाँ intelligence test can be conducted and the people can be judged by measuring various various stuff, ठीक है ना। तो ये बेसिक बेसिक चीज़ें उन्होंने कही हुई है। यस, अब ये लिखने वाला मैं नहीं बता रहा हूँ, ये मैं आपको समझाने के बता रहा हूँ, ये स्टोरी हिस्ट्री बता रहा हूँ। अब वेस्लर साहब ने ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में काम आ गया था ना, ये Binet, Alfred Binet test, army alpha test, कि सारे आ जाओ और सब में से सबको एक कॉमन ग्रुप टेस्ट है वो, हाँ। तो वो सब, सब बंदों को बुलाया, बोला ग्रुप टेस्ट है, सबको आर्मी में जल्दी जल्दी रिक्रूट करना है।
आर्मी बीटा टेस्ट हुआ था एक्चुअली वो है ना पर्सनल टेस्ट था ऑफिसर्स के लिए था, याद रखना, वो इंडिविजुअल टेस्ट है, ठीक है ना। फिर वेस्लर साहब आते हैं वेच वेचस्लर वेचस्लर च च है W E C H Wechsler कैसे स्पेलिंग याद रखनी है? वेचस्लर तो डब्ल्यू ई सी एच च मतलब C H Sler S L E R Wechsler ये हमेशा सब स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं ना, मजा आएगी ये चीज़ में, है ना। वेचस्लर ने डब्ल्यू ए आई एस और W I S C test बनाए हुए हैं बड़ों के लिए, छोटों के लिए। I is intelligence S is scale और ए है एडल्ट और सी है चिल्ड्रन तो वो आप बना लीजिए। ये उन्होंने सेकेंड वर्ल्ड वॉर में किया हुआ है 1939 के आसपास करा हुआ है, ठीक है ना। और ये इसको फिर ये हमारे ज़माने में 2008 में पियर्सन ने रिवाइज किया हुआ था, राइट, है ना। तो ये आपको साइंटिस्ट के नाम सारे याद हो जाएँगे इसमें, और तो इसमें साइंटिस्ट यही सारे इंपॉर्टेंट है। Fine, okay, thank you.